गरुड़ पुराण के अनुसार मृत्यु के बाद आत्मा को यमलोक के रास्ते में विभिन्न कष्टों का सामना करना पड़ता है। जिस व्यक्ति ने अपने जीवन में बुरे कर्म किए होते हैं, उसे मार्ग में न केवल भयंकर यातनाएं दी जाती हैं, बल्कि यमदूत उसे इतना प्रताड़ित करते हैं कि वह आत्मा अपने जीवन में किए गए हर पाप को याद करके रोती है और क्षमा मांगती है। पापी आत्माओं को एक के बाद एक अलग अलग सजाएं दी जाती हैं। इन्हीं सजाओं में से एक है यमलोक के रास्ते में मिलने वाली भयंकर वैतरणी नदी के कष्ट। यमलोक के दक्षिणी द्वार के मार्ग में आने वाली वैतरणी नदी कोई साधारण नदी नहीं है, बल्कि यह नदी पापी आत्माओं को कष्ट देने के लिए ही बनाई गई है। यह नदी कितनी भयानक है, इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि गरुड़ पुराण में भगवान विष्णु ने इस नदी का वर्णन करने से पहले पक्षीराज गरुड़ को सचेत किया था कि वह भी इसका वर्णन सुनकर डर जाएंगे, क्योंकि वैतरणी नदी के कष्ट इतने भयावह हैं कि जो व्यक्ति इसे सुन ले वह निश्चय ही पाप कर्मों को छोड़कर सत्कर्म करने के लिए प्रेरित हो जाएगा। खून, मवाद और हड्डियों से भरी इस नदी की विशेषता यह है कि यह केवल पापी आत्माओं को ही कष्ट देती है, जबकि पुण्य आत्माएं इसे आसानी से पार कर जाती हैं। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं कि इस नदी का नाम वैतरणी क्यों है, यह नदी आखिर है कहां, देखने में यह नदी कैसी दिखती है और पापी आत्माओं को यह नदी क्या क्या कष्ट देती है, किन व्यक्तियों को वैतरणी नदी में फेंका जाता है और गरुड़ पुराण में ऐसा कौन सा विशेष कर्म बताया गया है जिसे करने पर वैतरणी नदी के कष्ट नहीं भोगने पड़ते। इन सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में मिलेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे प्रार्थना है कि हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री नारायण लिखकर परमात्मा को अपना आभार व्यक्त करें। गरुड़ पुराण के अनुसार यमदूत जिन पापी आत्माओं को यमपुरी में दक्षिण दिशा की ओर से ले जाते हैं, उन्हें रास्ते में वैतरणी नदी का सामना करना पड़ता है। वैतरणी नदी सौ योजन में फैली हुई है और देखने में बहुत भयानक है। इस नदी के तट पर हड्डियों का ढेर लगा हुआ रहता है, जहां बड़े चोंच वाले बड़े बड़े मांसभक्षी पक्षी, गिद्ध और कौवे इस नदी को घेरे रहते हैं। गरुड़ पुराण में इस नदी के विभत्स स्वरूप का वर्णन करते हुए लिखा है कि यह नदी रक्त, मांस, बाल, हड्डियां, कीचड़, मवाद आदि से भरी हुई है। इस नदी में पड़ने वाली हर आत्मा असहनीय कष्ट पाती है। पापियों को देखकर यह नदी क्रोधित हो जाती है और भयानक रूप धारण कर लेती है, जिससे इसका पानी गर्म बर्तन में रखे घी की तरह खौलने लगता है और पापी आत्माओं को इसी खौलते पानी से होकर आगे जाना होता है। इतना ही नहीं, नदी में लगातार भयंकर बिजली और तूफान आता रहता है, जो इसके स्वरूप को और भी डरावना बना देते हैं।
यह नदी विभिन्न प्रकार के जहरीले कीड़े, घड़ियाल, मगरमच्छ जैसे मांसाहारी जानवरों से भरी है, जो लगातार पापी आत्माओं को काटते और उनके मांस को खाते रहते हैं। जैसे ही कोई पापी आत्मा इस नदी में प्रवेश करती है, इस नदी का पानी बारह सूर्यों की गर्मी के समान तपने लगता है। इस भीषण गर्मी के कारण पापात्माओं को बहुत कष्ट होता है। वह यमदूतों से बार बार प्रार्थना करती हैं कि वह उन्हें उसे नदी से निकाल लें, लेकिन यमदूत उन्हें भाला से मारते हुए उनके बुरे कर्मों को याद दिलाते हैं। वह आत्मा मन की पीड़ा और इस भयंकर गर्मी से बचने का रास्ता ढूंढती है और फिर जब वह गर्मी और आत्मग्लानि का दर्द सहन नहीं कर पाती तो बेहाल होकर उस बदबूदार पानी में डुबकी लगा देती हैं। इसके अलावा श्री नारायण ने पक्षीराज गरुड़ को बताया कि ऐसी पापी आत्माएं भी हैं जो युगों युगों से इस वैतरणी नदी में पड़ी हुई हैं। वे लगातार उस सड़े हुए गंदे पानी में अपनी मुक्ति के लिए प्रार्थना कर रही हैं, लेकिन उन्हें मुक्ति नहीं मिलती, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन काल में ऐसे अपराध किए थे जिनकी सजा बहुत लंबी है। जो लोग अपने आचार्यों, गुरुजनों, माता पिता, बड़े बुजुर्गों का अनादर करते हैं अथवा उन्हें बुरा भला कहकर उन पर हाथ उठाते हैं, मरने के बाद उन्हें इसी वैतरणी नदी में फेंक दिया जाता है, जिससे वह अपने कर्मों का प्रायश्चित कर पाए। इनके अलावा जो व्यक्ति एक पवित्र, सदाचारी और धर्मपरायण पत्नी को किसी और स्त्री के लिए छोड़ देता है या उसे धोखा देता है, उसके साथ दुर्व्यवहार करता है, ऐसी आत्माओं को कई युगों तक इस नदी के घृणित पानी में रहना पड़ता है। जो लोग जीवित रहते हुए अपने स्वार्थ के लिए गुरुओं, मित्रों, तपस्वियों, स्त्रियों, बच्चों और बूढ़ों की हत्या करते हैं, उन्हें युगों युगों तक इस महाभयंकर नदी में रहकर यातना सहनी पड़ती है। इन सबके अलावा स्त्री का बलात्कार करने वाला, गर्भपात कराने वाला या उसमें सहायता करने वाला, किसी के घर में आग लगाने वाला, किसी को विष देने वाला, दूसरे की पत्नी पर बुरी नजर रखने वाला, इस महाभयंकर नदी में अपने पापों को युगों युगों तक भोगते हैं। इसके साथ ही झूठी गवाही देने वाला, मदिरा पीने और पिलाने वाला, यज्ञ में बाधा डालने वाला, अपने भाई या दोस्त की पत्नी के साथ संबंध रखने वाला, पीठ पीछे चुगली करने वाला, कथा में विघ्न डालने वाला, व्यभिचार करने वाला, ब्राह्मण कुल में जन्म पाके भी मांस खाने वाला, मरने के बाद अवश्य ही वैतरणी नदी के कष्ट पाते हैं। इनके अलावा अपने बच्चों का दोष छुपाने वाले माता पिता या अपनी झूठी प्रशंसा करने वाले व्यक्ति को भी कुछ समय के लिए वैतरणी नदी के कष्ट सहने पड़ते हैं। लेकिन नदी का यह स्वरूप सभी आत्माओं के लिए एक समान नहीं होता। यह व्यक्ति के कर्मों पर निर्भर करता है कि उसे इस नदी का कौन सा स्वरूप दिखाई देगा। यदि कोई व्यक्ति अच्छे कर्म करता है, अपनी जिम्मेदारियों का वहन करते हुए परिवार के सदस्यों की देखभाल करता है, अपने परिजनों का विधिपूर्वक कर्मकांड करता है, तो वह आत्मा इस नदी को आसानी से पार कर जाती है। शास्त्रों में दान देने को वितरण शब्द से संबोधित किया गया है। जो व्यक्ति अपने जीवन काल में महादान वितरण करता है, वह इस भयानक नदी को आसानी से पार कर जाता है। इस कारण से नदी का नाम वैतरणी है।
यहां पर समझने वाली बात यह है कि वैतरणी नदी को पार कर लेने का अर्थ नर्क की अन्य सजाओं से मुक्ति कदापि नहीं है। जो पापी आत्माएं गोदान करके यहां पहुंचती हैं, वो वैतरणी नदी तो पार कर जाती हैं, लेकिन उन्हें भी उनके कर्मों के अनुसार नर्क की अन्य सजाएं भोगनी पड़ती हैं। इसलिए लोगों को जीवित रहते दान और अच्छे कर्म करना चाहिए। इसलिए हिंदू धर्म में मृत्यु से पहले गौ दान कराया जाता है। ऐसा माना जाता है कि दान और सुकर्म के प्रभाव से मनुष्य को अलौकिक सुख की प्राप्ति होगी। इसलिए दोस्तों, मनुष्य को चाहिए कि वह अपने जीवन काल में अधिक से अधिक सत्कर्म का संग्रह करें, जिससे कि उसे मृत्यु के बाद किसी तरह का कष्ट ना भोगना पड़े। sanatan dharm में गरुड़ पुराण को भगवान विष्णु का स्वरूप माना जाता है। मान्यता है कि इस धार्मिक ग्रंथ में भगवान विष्णु ने अपने प्रिय वाहन गरुड़ देव के माध्यम से मनुष्य को मोक्ष का मार्ग बताया है। इसलिए व्यक्ति को अपने जीवन काल में कम से कम एक बार गरुड़ पुराण का पाठ अवश्य करना चाहिए। इस पाठ का उद्देश्य किसी और व्यक्ति के लिए हो ना हो, लेकिन स्वयं के लिए होना चाहिए, क्योंकि गरुड़ पुराण के पाठ करने से ही आपको मृत्यु के बाद आत्मा के साथ जो भी अच्छा या बुरा होता है उसकी सही जानकारी मिल पाती है। दोस्तों, जब भी कभी हम काला जादू, तंत्र मंत्र, भूत प्रेतों द्वारा सताए जाने की बात सुनते हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही जाति का नाम आता है, वो है अघोरी। अघोरियों का स्वभाव और जीवन शैली देखकर हैरानी होती है, क्योंकि वे मानव योनि में होते हुए भी समाज से बिल्कुल अलग हैं। जहां सामान्य व्यक्ति अपने जीवन में घर परिवार की खुशहाली और समृद्धि के लिए हमेशा प्रयास करता है, वहीं अघोरी लोग घर परिवार का त्याग करके अपना पूरा जीवन गुप्त विद्याएं सीखने में, मृत व्यक्ति की आत्माओं से बात करने और तंत्र मंत्र से शक्तियां प्राप्त करने में लगा देते हैं। अघोरियों के खाने पीने या रहने के नियम ही अलग नहीं हैं, बल्कि मृत्यु के बाद उनके शरीर को नष्ट करने के लिए भी अलग नियम है, जो आप इस वीडियो में आगे जानेंगे। दोस्तों, अगर सच्चे अघोरियों की बात करें तो वे महान तपस्वी होते हैं, समाज के मानदंडों से बिल्कुल अलग रास्ता चुनते हैं, जिसमें अजीब तरह की परंपराएं और शारीरिक कष्ट भी शामिल हैं। अघोरियों के बारे में एक डरावनी बात भी की जाती है कि उनके पास अलौकिक शक्तियां होती हैं और वे काला जादू भी करते हैं। पर क्या यह सच में सही है? अघोरी कहां रहते हैं, क्या खाते पीते हैं, किस तरह का जीवन जीते हैं, और जब उनके समुदाय में किसी की मृत्यु हो जाती है तो क्या वे सामान्य लोगों की तरह ही अंतिम संस्कार करते हैं या फिर उनका अंतिम संस्कार अलग तरह का होता है? हम इन सारे प्रश्नों के उत्तर आज के इस वीडियो में देंगे। दोस्तों, अघोरी शमशान में रहते हैं, शवों पर बैठकर साधना करते हैं।
उनकी साधना का दूसरा तरीका है एक पैर पर खड़े होकर भगवान शंकर की पूजा करना, रात में जागकर आधी जली हुई लाशों को चिता से बाहर निकालना और उनके साथ तंत्र क्रिया करना, यह सब अघोरियों के जीवन का अहम हिस्सा होता है। अघोरियों की सारी बातें आम लोगों से अलग होती हैं। साधना की जिस रहस्यमयी शाखा को अघोरी लोग अनुसरण करते हैं उसे अघोर पंथ कहा जाता है। इसका अपना विधान है और जीवन को जीने का अपना अलग अंदाज है, जो किसी धर्म से मेल नहीं खाता। जो अघोरपंथी साधक इस राह पर चलते हैं अघोरी कहलाते हैं। अघोर पंथ में शमशान साधना का विशेष महत्व है। अघोरी मृत्यु के बारे में जानना चाहते हैं, जीवित रहकर मृत्यु का अनुभव करना चाहते हैं, आत्मा से बात करना चाहते हैं। इस तरह की कई बातें हैं जिनको अनुभव करने के प्रयास में अघोरी शमशान में रहना पसंद करते हैं। इनका मानना है कि शमशान में साधना करने से न केवल शीघ्र फल प्राप्त होता है, बल्कि जीवन और मृत्यु से जुड़े अलौकिक अनुभव भी प्राप्त होते हैं। शमशान में कोई सामान्य व्यक्ति जाता ही नहीं, इसलिए इनकी साधना में बाधा आने का भी सवाल नहीं उठता। अघोरियों के अनुसार भगवान शंकर शमशान में ही निवास करते हैं और इसलिए उनकी पूजा शमशान में करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अघोरी बनना जितना कठिन है, उससे भी कठिन है उनकी साधना। तो आइए पहले आपको अघोरी बनने के लिए क्या करना पड़ता है पहले वह बताते हैं, उसके बाद अघोरियों का अंतिम संस्कार कैसे किया जाता है उसे जानेंगे, और इसके बाद हम आपको अघोरियों से जुड़े कुछ रहस्य बताएंगे जिसे सुनकर आप भी आश्चर्य में पड़ जाएंगे। दोस्तों, अघोरी बनने के लिए व्यक्ति को सांसारिक मोह माया त्यागना पड़ता है। उसे अपना परिवार छोड़कर किसी दूर स्थान पर जाकर सिद्धि प्राप्त करने के लिए तपस्या करनी पड़ती है। वे पूरे दिन सोते हैं और रात में शवों की राख पर बैठकर साधना करते हैं। वैसे तो उनके उलझे हुए बड़े बड़े बाल और लाल आंखें होती हैं। वे देखने में तो भयानक लगते हैं, लेकिन वास्तव में कई अघोरी स्वभाव से बहुत सरल भी होते हैं, क्योंकि वे सभी चीजों को पवित्र मानते हैं। उनके अनुसार सभी चीजें भगवान का उपहार है। वे अपने पूरे शरीर पर शवों की राख लगाते हैं। अघोरी बनने के बाद वे कोई भेदभाव नहीं करते। वे इसी तरह अपना पूरा जीवन व्यतीत करते हैं। हालांकि अघोरी बनना इतना आसान भी नहीं है। इस समुदाय में शामिल होने के लिए उन्हें अघोरी गुरु की शरण में रहकर बारह साल तक कठोर तपस्या और कठोर अनुष्ठानों का पालन करना पड़ता है। दोस्तों, अघोरी बनने के लिए उन्हें अपना घर परिवार छोड़ना पड़ता है। अपने परिवार और इस संसार से मोहभंग के लिए वे जीवित रहते हुए ही अपना अंतिम संस्कार कर देते हैं। ऐसा करके वो अपनी पुरानी जिंदगी को त्याग देते हैं और संकल्प लेते हैं कि वो कभी भी अपनी पुरानी जिंदगी में वापस नहीं जाएंगे और अपने परिवार से कभी नहीं मिलेंगे।
इसलिए जब किसी अघोरी की मृत्यु हो जाती है तो उसके साथ के अन्य अघोरी मिलकर उसके शव को शमशान में ही बिना विशेष कार्यक्रम किए सामान्य तरह से या तो जला देते हैं या दफना देते हैं। वैसे तो एक अघोरी मृत व्यक्ति के शव को भी खाता है, लेकिन कोई भी अघोरी अपने साथी की मृत्यु के बाद उसके शव को नहीं खाता। अघोरी सामान्य जीवन नहीं जीते। उनके खाने का तरीका और इसके पीछे उनकी सोच भी बहुत अलग है। जब वे भूखे होते हैं तो वे मांस मदिरा का सेवन करते हैं। ये गोमांस को छोड़कर लगभग सभी प्रकार के मांस खाते हैं। मांस में ये गाय का मांस इसलिए नहीं खाते क्योंकि शिव के भक्त होने के कारण ये गाय की भी पूजा करते हैं। ये लोग मरे हुए मनुष्यों का मांस भी खाने से परहेज नहीं करते। इसके अलावा ये सड़ी गली चीजें, मलमूत्र भी खाने से नहीं हिचकिचाते। उन्हें किसी भी चीज से घृणा नहीं होती है। वे शव की खोपड़ी को एक बर्तन के रूप में उपयोग करते हैं और उसमें से मदिरा पान करते हैं। इसके अलावा आजकल के अघोरी चरस और गांजा का भी सेवन करते हैं। इतना अजीब खाने पीने के पीछे सच्चे अघोरियों की सोच होती है कि किसी भी स्वादिष्ट भोजन से जो सुख की प्राप्ति होती है वह उनकी साधना में बाधक है। इसलिए वो हमेशा स्वादहीन ऐसा भोजन करते हैं जिससे सिर्फ उनका शरीर जीवित रह सके और भोजन के प्रति उनकी उदासीनता बनी रहे। अघोरियों के अनुसार मानव खोपड़ी इस संसार के सत्य का प्रतीक है। साधक का काम खोपड़ी में जो भी ऊर्जा है उसे जागृत करना है। शव खोपड़ी के माध्यम से वे जो कुछ भी करते हैं उसके दौरान नकारात्मक ऊर्जाएं भी सामने आती हैं। ये शक्तियां अकाल मृत्यु या एक्सीडेंट में मरे हुए किसी इंसान की आत्मा की होती है जिसे मुक्ति नहीं मिली होती। उस आत्मा की शांति के लिए वे अनुष्ठान करते हैं और सिद्धि प्राप्त करते हैं। इस आत्मा को अघोरी लोग मदिरा और मांस का सेवन भी करवाते हैं। कुछ प्रेत आत्माएं कभी-कभी साधना में बाधा डालने का प्रयास करती हैं। इसीलिए शमशान में भूतों से बचने के लिए अघोरियों के पास एक विशेष मंत्र होता है। साधना से पहले अघोरी अगरबत्ती, धूप बत्ती और दीपक जलाता है और फिर उस खास मंत्र का जाप करते हुए चिता और अपने चारों ओर एक रेखा खींचता है। फिर तुतई बजाते हुए साधना शुरू होती है। ऐसा करके अघोरी अन्य भूत प्रेतों को चिता में विघ्न डालने से रोकता है। दोस्तों, बहुत से अघोरी तंत्र मंत्र की सहायता से इस ब्रह्मांड में मौजूद प्रेत आत्माओं की सिद्धि करते हैं। कुछ अघोरी इन प्रेतात्माओं की सिद्धि करके लोगों का भला करते हैं, लेकिन कुछ अघोरी इन प्रेतात्माओं की सिद्धि करके लोगों का बुरा भी करते हैं।
माना जाता है कि अघोरी बहुत क्रोधी और जिद्दी होते हैं। अगर उन्हें किसी से कुछ चाहिए तो वह चीज लेकर ही छोड़ते हैं, नहीं तो श्राप दे देते हैं। माना जाता है कि उनका श्राप मरने के बाद भी लोगों का पीछा नहीं छोड़ता, यहां तक कि उनके वंशजों को भी इस श्राप का परिणाम भुगतना पड़ता है। मान्यता यहां तक है कि यदि कोई अघोरी किसी से क्रोधित होकर मर जाता है तो मरने के बाद उसकी आत्मा तंत्र साधना की शक्ति से सामान्य आत्मा के मुकाबले कहीं अधिक शक्तिशाली हो जाती है और न केवल उस व्यक्ति को बल्कि उससे जुड़े सभी लोगों को नुकसान पहुंचाती है और कभी-कभी यह विध्वंसक रूप से बहुत भयानक होता है। इसीलिए कहा जाता है कि कभी किसी अघोरी को कुपित नहीं करना चाहिए। ये बात हम आपको एक उदाहरण से समझाते हैं। दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा कि जिस घर में पहले कभी कोई झगड़ा या लड़ाई नहीं हुई हो, लेकिन अचानक ऐसा हुआ कि उनके घर की सारी शांति नष्ट हो गई। घर में लड़ाई, झगड़े, क्लेश होने लगे। या कभी-कभी आपने देखा होगा कि परिवार के किसी सदस्य पर अचानक भूत प्रेत का साया आ जाता है, अर्थात कोई व्यक्ति किसी दुष्टात्मा के वश में हो जाता है। जब उसे किसी ओझा के पास ले जाया जाता है तो पता चलता है कि किसी ने दुश्मनी के कारण तंत्र मंत्र से यह काम किया है। ऐसा कार्य कोई दुष्ट अघोरी ही कर सकता है। लेकिन दोस्तों, कोई भी सच्चा अघोरी अपनी शक्ति का दुरुपयोग करके किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। दोस्तों, क्या हमारा भाग्य जन्म से पहले ही लिखा होता है या यह हमारे कर्मों से निर्धारित होता है? भाग्य हमेशा से ही एक चर्चा का विषय रहा है। बहुत से लोग मानते हैं कि हमारा भाग्य हमारे जन्म से पहले ही निर्धारित हो जाता है, जबकि औरों का मानना है कि मनुष्य का कर्म ही उसका भाग्य निर्धारित करता है। भाग्य और कर्म को समझना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि इससे आपको यह पता चलेगा कि मनुष्य पाप कर्म अपने पूर्व निर्धारित भाग्य के कारण करता है या वह अपने कर्मों से अपने भाग्य को बनाता बिगाड़ता है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि भाग्य और कर्म में अधिक शक्तिशाली कौन है और क्यों, और क्या वाकई भाग्य हमारे कर्मों से बनता है। इस विषय में गरुड़ पुराण, हिंदू धर्म ग्रंथों और आचार्य चाणक्य ने चाणक्य नीति में क्या बताया है, इसके साथ ही साथ मुस्लिम, ईसाई और अन्य धर्मों में इस विषय पर क्या लिखा है वह भी आप इस वीडियो में आगे देखेंगे। दोस्तों, आइए सबसे पहले गरुड़ पुराण में भाग्य को लेकर क्या लिखा गया है पहले वह जानते हैं। इसके बाद आचार्य चाणक्य ने इस बारे में चाणक्य नीति में और भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता में जो कहा है वो देखेंगे। हिंदू धर्मशास्त्रों में लिखा है कि मृत्यु के बाद केवल शरीर नष्ट होता है, लेकिन आत्मा कभी नहीं मरती।
गरुड़ पुराण में बताया गया है कि कुल चौबासी लाख योनियों में सबसे श्रेष्ठ योनि मनुष्य की होती है। मनुष्य को उसके कर्मों के आधार पर मृत्यु के बाद अगली योनि प्राप्त होती है। इसका अर्थ हुआ कि मृत्यु के बाद आपका जन्म किस योनि में होगा यह पहले से ही निर्धारित है। अर्थात आप अपने जीवन में जिस तरह का कर्म करेंगे, मृत्यु के पश्चात उसी के आधार पर ही आपका अगला जन्म होगा। गरुड़ पुराण के अनुसार ऐसा व्यक्ति जो धर्म, वेद, पुराण जैसे धार्मिक ग्रंथों का अपमान करता है, ईश्वर में विश्वास नहीं रखता और उनको अपशब्द कहता है, ऐसे नास्तिक व्यक्ति का अगला जन्म कुत्ते की योनि में होता है। जो लोग मित्र के रूप में शत्रु बने रहते हैं, पीठ पीछे धोखा देते हैं, उनका अगला जन्म इस धरती पर गिद्ध के रूप में होता है। अर्थात गरुड़ पुराण के अनुसार मनुष्य के द्वारा इस जीवन में जो कर्म किए जाते हैं, उस आधार पर उसका अगला जीवन और उस नए जीवन में मिलने वाले कष्ट व्यक्ति के जन्म से पहले ही निर्धारित हो जाते हैं। दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार व्यक्ति अपने कर्मों से अपनी मृत्यु को भी प्रभावित कर सकता है। आचार्य चाणक्य ने चाणक्य नीति के इस श्लोक में बताया है कि किसी भी मनुष्य के भाग्य की पांच चीजें मां के गर्भ में ही तय हो जाती हैं। आयुः कर्म च वित्तम च विद्या निधन में च पंचैतानि ही सृज्यन्ते गर्भस्थस्यैव देहिनः। अर्थात इस धरती पर रहने वाले हर एक देहधारी प्राणियों की आयु, कर्म, धन संपत्ति, विद्या और मृत्यु का समय, ये पांच चीजें उसके भाग्य में उसी समय लिख दी जाती हैं जब वो अपनी मां के गर्भ में होता है। आचार्य चाणक्य के अनुसार किसी भी शिशु की आयु मां के गर्भ में ही तय हो जाती है। बच्चा अल्पायु होगा या दीर्घायु, इस संसार में आ पाएगा या नहीं, ये सब मां के गर्भ में ही तय हो जाता है। आचार्य चाणक्य के अनुसार हर व्यक्ति को अपने कर्मों के हिसाब से सुख दुख भोगना पड़ता है। ये कर्म सिर्फ वर्तमान के नहीं बल्कि पिछले जन्म के भी होते हैं। लाखों प्रयास के बाद भी आपके अच्छे और बुरे का फैसला आपके कर्मों के आधार पर ही होता है। इस श्लोक के अनुसार मां के पेट में ही यह निर्णय हो जाता है कि बच्चे के भाग्य में धन लाभ है या नहीं, बच्चा कहां तक पड़ेगा, विद्या ग्रहण कर ली तो उसका सदुपयोग जीवन में कितना कर पाएगा, ये सभी बातें मां के गर्भ में ही तय हो जाती हैं। आचार्य चाणक्य के अनुसार मनुष्य के जीवन में लगभग एक सौ आठ बार मृत्यु का योग बनता है, जिसमें एक बार काल मृत्यु और बाकी अकाल मृत्यु होती है। अकाल मृत्यु को कर्म और भोग से बदला जा सकता है, लेकिन काल मृत्यु को बदला नहीं जा सकता। आइए अब जानते हैं कि इस विषय में भगवान श्री कृष्ण ने गीता में क्या कहा है। दोस्तों, गीता में श्री कृष्ण ने बताया है कि मनुष्य का भाग्य किन चीजों से तय होता है। गीता के अनुसार मनुष्य अपने भाग्य का निर्माण खुद करता है। आए जीवन के हर एक कदम पर हमारी सोच, हमारा व्यवहार और हमारे कर्म ही हमारा भाग्य निर्धारित करते हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों में भगवान श्री कृष्ण के जन्म की एक कथा बताई गई है, जिसमें कंस के लिए एक भविष्यवाणी होती है।
कि उसके भाग्य में देवकी की आठवीं संतान से वध होना लिखा है। यह भविष्यवाणी सच ना हो, इसके लिए कंस ने वह सब कुछ किया जो वह कर सकता था, लेकिन अंत में कंस की मृत्यु उसके भाग्य के अनुसार माता देवकी के आठवीं संतान श्री कृष्ण द्वारा ही हुई। कंस को अपने भाग्य से बचने के लिए इतना सब कुछ करने की जरूरत नहीं थी, उसे सिर्फ अपना कर्म सुधारने की जरूरत थी जो उसके अधिकार में था। अगर वह अधर्म छोड़कर धर्म के मार्ग पर आगे बढ़ गया होता तो हो सकता है भगवान उसे क्षमा दान दे देते, लेकिन वह अधर्म के मार्ग पर ही आगे बढ़ता गया और उन्हीं पाप कर्मों के कारण खुद ही मृत्यु को प्राप्त हुआ। सनातन धर्मशास्त्रों और पुराणों के अनुसार केवल कंस ही नहीं, इस संसार में जन्म लेने वाले हर प्राणी का भाग्य जन्म से पहले ही निश्चित होता है। कोई व्यक्ति कब जन्म लेगा, क्या करेगा और अपना पूरा जीवन कैसे व्यतीत करेगा, यह सब कुछ उसके जन्म से पहले ही निर्धारित होता है, जिसके अनुरूप ही उसका अगला जन्म होता है। लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि हम सब कुछ भाग्य पर ही छोड़ दें, क्योंकि भाग्य भी कर्म से बदला जा सकता है। इस्लाम में भाग्य को किस्मत कहा गया है। किस्मत का मतलब है कि सब कुछ पहले से ही अल्लाह की मर्जी से होता है। हिंदू धर्म में भाग्य को प्रारब्ध कहते हैं। प्रारब्ध का मतलब है कि हमारा वर्तमान जीवन पिछले जन्मों में संचित किए गए सकारात्मक या नकारात्मक कर्मों का फल है। हिंदू पुराण कहते हैं कि हमारा भाग्य हमारे पिछले कर्मों से बनता है, परंतु यही भाग्य वर्तमान कर्मों से भी प्रभावित होता है। इसलिए हमें अपने कर्मों को सुधारने का प्रयास करना चाहिए और साथ में अपने भाग्य को भी स्वीकार करना चाहिए। बाइबल के अनुसार हमारी दुनिया में कर्म भाग्य से बड़ी भूमिका निभाता है। बाइबल कहती है कि परमेश्वर अपने लोगों को उनके कर्म के अनुसार ही अपने साथ रखते हैं और उसे हर मुसीबत से बचाते हैं। जो अपने कर्म पर अपने भाग्य से ज्यादा विश्वास करता है, ईश्वर उनके कर्म को ही नियति में बदल देते हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कर्म और भाग्य में श्रेष्ठ कौन है? भाग्य और कर्म में से कौन ज्यादा महत्वपूर्ण होता है? यह एक बहुत ही विवादास्पद और व्यक्तिगत प्रश्न है। कुछ लोग कहते हैं कि भाग्य ही सब कुछ होता है, अन्य लोग कहते हैं कि कर्म ही सब कुछ होता है, जबकि बहुत से लोग मानते हैं कि भाग्य और कर्म दोनों ही महत्वपूर्ण होते हैं। पुराणों के अनुसार भाग्य और कर्म में कर्म को श्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि भाग्य पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता, परंतु कर्म पर होता है। कर्म से हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो कर्म फल ही भाग्य है। कर्म से ही भाग्य का निर्माण होता है, इसीलिए कर्म को ही श्रेष्ठ माना गया है। मेरा भी मानना है कि भाग्य और कर्म दोनों ही महत्वपूर्ण होते हैं, परंतु कर्म भाग्य से अधिक महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि कर्म हमारा नियंत्रण में होता है, भाग्य हमारा नियंत्रण में नहीं होता है। कर्म से हम अपना भाग्य सुधार सकते हैं, भाग्य से हम अपना कर्म सुधार नहीं सकते।
यदि आप कड़ी मेहनत करके सफल होते हैं तो वह भी आपके कर्म के कारण ही होता है, यानी आपको कर्म करते रहना होगा। लेकिन अगर आप सब कुछ भाग्य पर छोड़ देंगे तो आप कभी सफल नहीं होंगे। तो दोस्तों, भाग्य और कर्म पूरी तरह आपसे जुड़ा होता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि मनुष्य का भाग्य कब तय होता है, जन्म से पहले या जन्म के बाद, आपको समझ आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने बंधु बांधवों को शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम को सब्सक्राइब करें। सर्वे शुभम भवतु। आइए मिलते हैं अगली वीडियो में।